तो आज मैं लेकर आई हूँ एक बंगाली रेसिपी जिसका नाम है लाउ चिंगड़ी। मतलब ये लौकी है। लौकी को मैं इस तरीके से कट कर ली हूँ और झींगा मछली झींगा मछली को इस तरीके से फ्राई कर ली हूँ। इसके साथ मैं बनाऊँगी लौकी और झींगा मछली का करी। ये एक बहुत ही पुराना रेसिपी है। तो एक मैं कढ़ाई ले ली हूँ, कढ़ाई में तेल ले ली हूँ, दो चम्मच तेल ले ली हूँ। अब इसमें मैं डालूँगी, ये एक अजमोद सीड बोलते हैं इसको, बंगाली में रांधुनी बोलते हैं, सरसों और सूखी मिर्च और लहसुन, इसको तेल में डाल दूँगी। अगर आपके पास ये अजमोद सीड नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सिर्फ सरसों डालिए। अब इसको हल्का फ्राई कर लेना है। अब मैं इसमें लौकी ऐड कर दूँगी। ये बहुत ही कम मसाले में बन जाता है और बहुत ही सिंपल तरीके से। अब इसमें हल्दी और नमक ऐड कर दी हूँ। अब लौकी को अच्छे से पका लूँगी। अब इसमें ये झींगा मछली भी ऐड कर दूँगी। तो देखिए ऐड कर दी। अब इसको मिक्स कर लूँगी। अब इसको थोड़ा पकाना है। इसमें मैं डाल रही हूँ बंगाली गरम मसाला। आपके पास नहीं है तो कोई नहीं, आप कोई भी गरम मसाला डाल दो। और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ और इसमें कोई मसाला नहीं जाएगा। और इसमें ये मैं हरा मिर्च डाल रही हूँ, तीखा बिल्कुल भी नहीं है, बस एक फ्लेवर आएगा इससे। लौकी की सब्ज़ी में ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बना रही हूँ। और इसको मैं ग्रेवी को थोड़ा सा डार्क करने के लिए चावल का आटा ली हूँ और ये चावल के आटे को घोल के इसमें डाल दी हूँ। बस इसको थोड़ा देर पकाएंगे तो ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा। इस गर्मी के मौसम में ये बहुत ही सही है हल्का सब्ज़ी खाने का। और इसमें मैं ग्रेवी डाल रही हूँ, उसके लिए पानी ऐड कर दी, ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखूँगी। तो देखिए इतना ग्रेवी रखने वाली हूँ मैं। और धनिया पत्ती तो इसमें ज़रूर ऐड कीजिए, लौकी की सब्ज़ी में धनिया पत्ती बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं धनिया पत्ती ऐड कर दी। तो ये हो चुका है मेरा। तो लौकी झींगा की करी रेडी है, Lau Chingri की सब्ज़ी रेडी है। तो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। Thank you.